Hello students, welcome to AffairsCloud Learn to Lead. My name is Vikas Rana. तो स्टूडेंट्स, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। ये एप्लीकेशन स्पेसिफिकली एंड्रॉयड यूजर्स के लिए अवेलेबल है। इस एप्लीकेशन में आपको लॉगिन करना होगा अपनी जीमेल आईडी से, and once you have logged in आप इस पेज पे जाएंगे। आप यहाँ पर इस पेज पे देख सकते हैं एक कोड है क्रैक टेन। अगर आप ये कोड क्रैक टेन यूज करते हैं तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप परचेज करते हैं हमारा कोर्स को। अब कोर्स हम आप, आप सोचेंगे कि ये कोर्स इतना अच्छा, इतना इंपॉर्टेंट कोर्स क्यों है, क्या रीजन है इस कोर्स का इतना अच्छा होने का। देखिए, हम डेली बेसिस पे आपको करंट अफेयर्स प्रोवाइड करेंगे, Weekly बेसिस पे, मंथली बेसिस पे। मतलब डेली बेसिस पे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे उस दिन के कंटेंट की, एकदम अच्छे से, बिल्कुल नोट्स फॉर्मेट में, ताकि आपको खुद के नोट्स ढूंढने ना पड़े, बनाने ना पड़े और ये नोट्स पढ़ के आपकी रिवीजन हो सके। यही आपको क्विज भी हम प्रोवाइड करेंगे सेम कंटेंट की डेली बेसिस पे, बीस से क्वेश्चंस की क्विज होगी, आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगी, जो आप रिवीजन के लिए हमारा पीडीएफ पढ़ के कोर्स को रिवीजन करने के लिए अगर आप जब चाहेंगे कि मैं कहां से रिवाइज करूं, हम आपको एप्लीकेशन पे ही रिवाइज करा देंगे अपनी थ्रू this quiz. ऐसे ही Weekly फॉर्मेट में आपको पचास क्वेश्चंस की क्विज मिलेगी और PDF, compiled PDF of important questions of that week. ऐसे ही मंथली बेसिस पे एक टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस की पीडीएफ मिलेगी, जो बहुत अच्छी पीडीएफ होती है, बिल्कुल कहते हैं ना एकदम star questions, most important questions of that month हम कवर करते हैं। इसी के साथ साथ जो बच्चे बैंक के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए तो ये एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है। बहुत अच्छा कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करते हैं, ninety nine point nine nine percent हम अपना कंटेंट कवर कर देते हैं रिलेटेड टू बैंकिंग अवेयरनेस। इसी के साथ साथ आपको पता होना चाहिए, हम अब प्रोवाइड करते हैं आपको बीस टॉपिक के पीडीएफ। ये टॉपिक की पीडीएफ कौन-कौन सी होती हैं, जैसे अगर आपने एग्जाम में देखा होगा ऐप से रिलेटेड, ऑब्यूटरी किस पर्सनैलिटी की मृत्यु हो गई, बुक्स किस बुक को कौन से ऑथर ने लिखी है, इंपॉर्टेंट डेज के बारे में, नेशनल अफेयर्स के बारे में, इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में, डिफेंस के बारे में, ये पर्टिकुलर सैटेलाइट किसकी है, ये मिसाइल किसके द्वारा लॉन्च की गई, तो इससे रिलेटेड हम सब आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। इसी के साथ साथ कुछ स्पेशल करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं, इंटरेक्टिव पीडीएफ्स भी आपको प्रोवाइड की जाती हैं अगर आप हमारा कोर्स परचेज करेंगे तो, जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्पफुल रहेंगी। और जो ये सारा कंटेंट हम अभी आपसे मैं बात कर रहा हूं, ये कंटेंट बाइलिंगुअल है। बाइलिंगुअल मतलब इंग्लिश में भी प्रोवाइड किया जाता है एज वेल एज ये Hindi में भी हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे यूट्यूब चैनल को जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहां पर हम आप बहुत अच्छे से रिवाइज कराते हैं, आपको कंटेंट पढ़ाते हैं। आपको कुछ ना समझ आए तो आप वहां से जाके रेफर कर सकते हैं।
एक कोड और याद रखना, वो है विकास टेन। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास टेन का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक टेन के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of AffairsCloud.com पे। एंड I make sure हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। एक इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे कोर्स को दो साल के लिए एज वेल एज एक साल के लिए परचेज कर सकते हैं। अगर कोई बच्चा, कोई स्टूडेंट दो साल बाद एग्जाम देना चाहता है, वो लॉन्ग टर्म प्लान कर रहा है, आपकी ग्रेजुएशन अभी खत्म हुई है एंड आप चाहते हैं कि आपकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे से हो एंड आप अपना हंड्रेड परसेंट दे के एग्जाम देना चाहते हैं, तो आप दो साल का भी कोर्स परचेज कर सकते हैं। एज वेल एज अगर कोई प्लान कर रहा है नेक्स्ट ईयर पेमेंट करने का, नेक्स्ट ईयर प्लान कर रहा है अपना एग्जाम देने का, देन वो एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकता है। इवन अगर आपने एक साल का कोर्स परचेज कर सकते हैं एंड आप उसका एक साल और एक्सटेंशन चाहते हैं, तो वो भी हमारा कोर्सेज ऑफर करता है, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम सेकंड May के इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे। सेशन काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। नोट्स ज़रूर बना के चलना। अगर आपने पहले की वीडियोस में जो हम डेली बेसिस पे वीडियो करते हैं नोट्स नहीं बनाए हैं, टॉपिक वाइज से नोट्स नहीं बनाए हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए वरदान रहेगी, क्योंकि आज की वीडियो में हम पुराने सारे Current Affairs इंपॉर्टेंट डिस्कस करेंगे। तो एक तरीके से आपका सारा, और जिसने नोट्स बना रखे हैं उसके लिए कितना फ़ायदा होगा उसको आज पता लगेगा। अगर वो अभी वीडियो को पॉज करके 10 मिनट सिर्फ अपने नोट्स रिवाइज करे पुराने, और उसके बाद सारे क्वेश्चंस को आंसर करे, जो मैं पूछ रहा हूँ वो बताए, फिर देखना उनको कितनी सारी चीज़ें याद रहती हैं, उनकी प्रिपरेशन कितनी अच्छी होगी। चलिए स्टार्ट करें। पहला क्वेश्चन कह रहा है हाई स्पीड रीजनल ट्रेन को डिजाइन करने वाली वो कंपनी कौन सी बनी। याद रखना अभी इंडिया का पहला high speed railway train launch किया गया। ये डिजाइन किसके द्वारा किया गया? ऑलस्टॉम के द्वारा। ये जो हाई स्पीड रीजनल ट्रेन है दिल्ली से लेके मेरठ के बीच में वर्क करेगा under regional rapid transit system project. Regional rapid transit system project कहां से कहां तक? दिल्ली से मेट्रो, दिल्ली से मेरठ के बीच में। और यहाँ पे जो ट्रेन चलेगी इसको डिजाइन एंड डेवलप किसके द्वारा किया जाएगा? ऑलस्टॉम के द्वारा। 82.5 किलोमीटर लंबा ये ट्रैक है दिल्ली से मेट्रो के बीच में, ठीक है। इससे काफ़ी ज़्यादा आपका टाइम बच जाएगा और जो एक्सपेक्टेड है अराउंड 40% आपका टाइम बच जाएगा, एज वेल एज जो ये ट्रेन है 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से वर्क करती है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। मरकॉम इंडिया की सोलर प्रोजेक्ट ट्रैकर की रिपोर्ट के हिसाब से वो पहला स्टेट कौन सा बना जिन्होंने 10 gigawatt of solar power generation को अचीव किया? तो याद रखना वो है आपका राजस्थान। ये डाटा किसके द्वारा रिलीज किया गया? मरकम इंडिया के द्वारा ये रिलीज किया गया। सोलर प्रोजेक्ट ट्रैकर है। इन्होंने बताया कि जो सोलर एनर्जी से पावर जनरेट की, एनर्जी जनरेट की जा रही है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जा रही है, वो राजस्थान में 10 गीगावाट का इन्होंने अचीव किया है।
चलिए गुजरात की बात करें तो यहीं पे आपका पहला स्टील स्लैग रॉड, यहीं पे आपका traditional centre for, uh, global centre for traditional medicine जो डब्ल्यू एच ओ की मदद से बनाया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। सेबीज के द्वारा एक एडवाइजरी कमेटी सेटअप की गई थी for environmental, social and governance related matters के लिए। इस कमेटी को किन के द्वारा चेयर किया जाएगा? वो है नवनीत मुनोत। नवनीत मुनोत कौन है? ये अभी हेड बने हैं, चेयर बने हैं एक एडवाइजरी कमेटी के ई एस जी पे, जो इन्वायरमेंट, सोशल एंड गवर्नेंस पे है। इस कमेटी को किसके द्वारा बनाया गया? ये सेबी के द्वारा ये कमेटी बनाई गई थी, ठीक है। और अगर हम इन नवनीत मुनोत जी की बात करें तो याद रखना ये कौन है? सीईओ हैं ये H D F C mutual fund के, H D F C mutual fund के ये सीईओ हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे fifth edition of Romain Rolland book prize का। अभी एक फ्रेंच बुक थी, वो थी मर्सॉल्ट, इसका ट्रांसलेट करके इसको बंगाली में कन्वर्ट किया गया, ठीक है। बोला गया कि इस बुक को अभी fifth Romain, Romain Rolland book prize से सम्मानित किया गया to the Bengali translation of this novel. ये पूछा जा रहा है इस बुक को ट्रांसलेट किसके द्वारा किया गया था, तो याद रखना इस बुक को ट्रांसलेट किया गया था त्रिनंजन चक्रवर्ती जी के द्वारा, ठीक है। फ्रेंच से इसको बंगाली में ट्रांसलेट किया गया था। Next, who recently became the president of Costa Rica for a four term? चार साल के लिए कोस्टा रिका के प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट कौन बने? वो है रॉड्रिगस शेव्स। रॉड्रिगस शेव्स को प्रेसिडेंट बनाया गया कोस्टा रिका का। इसी के साथ साथ लगे हाथों जरा बताओ, शाहिली ऐप ये किसके द्वारा लॉन्च की गई? केरला गवर्नमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। रीजन क्या था? डायग्नोजिंग कंट्रोलिंग लाइफस्टाइल डिजीज के लिए, ठीक है। फिर इसी के साथ साथ ई अधिगम, ई अधिगम ये क्या है? हरियाणा में इसको लॉन्च किया गया। रीजन क्या था कि तीन लाख बच्चों को, स्कूल के बच्चों को टैबलेट्स प्रोवाइड करने की बात की गई अंडर दिस ई अधिगम, जो कि हरियाणा के द्वारा लॉन्च किया गया। नेक्स्ट पे आते हैं, हम बात कर रहे हैं fourth edition of Khelo India youth games की, जो कि हरियाणा में होंगे। हरियाणा में कहाँ? पंचकुला में होने वाले हैं अभी। तो पूछा जा रहा है इसका मैस्कॉट क्या है फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, तो वो है धाकड़। और यहीं पे अगर मैं पूछ लूं second edition of Khelo India university games का मैस्कॉट क्या रहेगा, वो है वीरा। तो करेक्ट ऑप्शन ये हो गया धाकड़, खेलो इंडिया यूथ गेम्स, जिसका फोर्थ एडिशन अभी कहाँ होगा? हरियाणा पंचकुला में। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना किस मिनिस्ट्री के अंडर लॉन्च की गई? तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर इसको लॉन्च किया गया। अठारह से पचास साल के इंडिविजुअल जो भी हैं जिनके पास एक सेविंग अकाउंट है वो इस स्कीम के अंडर एनरोल कर सकते हैं। ये क्या है? एक लाइफ इंश्योरेंस स्कीम है आपकी, जो it covers your death due to any reason, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, किस ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली ग्रीन हेल्थ अलायंस को लॉन्च किया in collaboration with principal scientific adviser to the government of India and Catalyst Group and Rockefeller Foundation के साथ मिलकर इन्होंने लॉन्च किया। तो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है वो? तो याद रखना USAID, United States Agency for International Development, इन्होंने अभी लॉन्च किया एक green health alliance in collaboration with PSA, principal scientific adviser to the government of India, Catalyst Group and Rockefeller Foundation के साथ मिलके। ये क्या है आपका? ये वर्क करेंगे on scaling up the solution to help reduce the health systems carbon footprint. Car जो आपका हेल्थ सिस्टम की वजह से जो आपके ऑपरेशन या जो भी रीजन होता है आपके हॉस्पिटल्स या हेल्थ केयर फैसिलिटीज जो कार्बन रिलीज करते हैं एटमॉस्फेयर में, जो वो पॉल्यूट करते हैं, उसको टैकल करने के लिए ये लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे वर्ल्ड के लॉन्गेस्ट ग्लास बॉटम ब्रिज की। कहां पर है वर्ल्ड का लार्जेस्ट ग्लास बॉटम ब्रिज? ये वियतनाम में है। इसको व्हाइट ड्रैगन भी बोलते हैं इस ग्लास बॉटम ब्रिज को, ठीक है। और व्हाइट ड्रैगन के साथ ही साथ इसका नाम जो है वो है बैक लॉन्ग पेडिस्ट्रियन ब्रिज, ठीक है। ये 632 मीटर लॉन्ग ब्रिज रहेगा, ये आपको याद रखना है। Next, name the personality who has won the Pulitzer Prize 2022 award in the journalism under the under the feature photography category. Feature photography category के अंडर जिन्होंने पुलित्जर प्राइज जीता 2022 का, वो कौन है बताइए जरा। वो ये सारे ही हैं, याद रखिए आप। और इसमें से दानिश सिद्दीकी अगर आपको याद रखना है तो ये वो जर्नलिस्ट थे जिनका अफगानिस्तान में मृत्यु हो गई थी, उनका निधन हो गया था। नेक्स्ट पे आते हैं, वो कौन सी एयरस्पेस कंपनी है बेंगलोर से जिसने अभी इंडिया का पहला high performance green propulsion system को टेस्ट किया फॉर सैटेलाइट्स। आई रिपीट, वो इंडिया की पहली कौन सी एयरस्पेस कंपनी है बेंगलोर से जिन्होंने इंडिया का पहला high speed performance green propulsion system satellites के लिए टेस्ट किया, वो है बेलेट्रिक्स एरोस्पेस। नेक्स्ट, सवा लेक कहाँ पे लोकेटेड है? सवा लेक आपकी किधर लोकेटेड रहेगी जरा बताइए। ये इराक में लोकेटेड है आपकी सवा लेक। नेक्स्ट, पहला organic waste powered electric charging station कहाँ इनॉग्रेट किया गया? मुंबई महाराष्ट्र में इसको इनॉग्रेट किया गया था। और ये जो इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन है ना, ये बायोगैस पे रन करेगा, मतलब ऑर्गेनिक वेस्ट पे रन करेगा और इससे ही आपकी स्ट्रीट लाइट को पावर की जाएगी, स्ट्रीट लाइट्स जलाई जाएंगी। तो ये कहाँ पर है? मुंबई महाराष्ट्र में। फिर इसी के साथ साथ जरा अगर आपसे क्वेश्चन पूछूं मैं, जरा बताओ, अभी एक ब्रेकफास्ट स्कीम लॉन्च की गई थी। ब्रेकफास्ट स्कीम की स्कूल में बच्चों को ब्रेकफास्ट प्रोवाइड किया जाएगा, किन के द्वारा? तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया, ठीक है। फिर याद रखना, वो पहली इंडियन वुमेन कौन सी बनी जिन्होंने 5 पीक्स को क्लाइंब किया है दैट आर अबव 8000 मीटर। तो वो कौन सी महिला है? वो है प्रियंका मोहिते। प्रियंका मोहिते वो पहली इंडियन वुमेन बनी to climb 5 peaks above 8000 metre.
चलिए नेक्स्ट पे आइए। Dash became the first Asian country जिसने नाटो की cyber defence security exercise on centre of excellence को ज्वाइन किया, तो वो बन गई है साउथ कोरिया। ठीक है, ये साइबर डिफेंस एक्सरसाइज है नाटो की। रीजन बीइंग कि चाइना और नॉर्थ कोरिया दोनों की तरफ से इस साउथ कोरिया पे थ्रेट्स हो रहे थे, साइबर अटैक्स हो रहे थे, so in order to counter that इन्होंने इसको ज्वाइन किया। फिर यहीं की यहीं याद रखना, अभी एक साइक्लोन आया था आसानी के नाम से, इसने किस पे इम्पैक्ट किया है? आंध्र प्रदेश, उड़ीसा एंड वेस्ट बंगाल पे इसका इफेक्ट देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंट्री ने अभी इलेक्ट किया chair of association of Asian authorities को फॉर 2022-24 को? कौन सी कंट्री इलेक्ट की गई? तो याद रखना ये है हमारी इंडिया, जिनको अभी चेयर करने का मौका मिला 2022 से लेके 2024 तक। किसको? Association of election, association of Asian election authorities को। ठीक है, 2024 से 2022 से 2024 तक इंडिया को चेयर करने का यहाँ पे मौका मिला है। ठीक, और इंडिया को रिप्रेजेंट किसने किया था? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने यहाँ पे इस मीटिंग में यहाँ पे इंडिया को रिप्रेजेंट किया था। और इसी के साथ साथ एक चीज़ और याद रखना, अभी तक जो हेडक्वार्टर है, ये जो हेडक्वार्टर है एशियन इलेक्शन अथॉरिटीज़ का, वो कहाँ पर है? मनीला, फिलीपींस में ही है, और 1998 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। मूविंग ऑन, प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस की बात करते हैं फिलीपींस की। किन्होंने जीता, कौन बने प्रेसिडेंट ऑफ फिलीपीन 2022 में? वो है Ferdinand Marcos, Ferdinand Marcos junior. ये जीआर भी लिखा सकता है एंड में टर्म, तो याद रखिएगा। फर्डिनंद मार्कोस जूनियर, इनको अपॉइंट किया गया as the president of Philippines. फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे नेशनल टेक्नोलॉजी डे के। अगर आपको याद हो, इंडिया ने पोखरान में, पोखरान कहाँ पर है? राजस्थान में अपना न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट कराया था, और उस न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट कराने का जो ऑपरेशन था उसको नाम दिया गया था ऑपरेशन शक्ति। तो ये इस डे को ऑब्जर्व करने के लिए, सेलिब्रेट करने के लिए, कमेमोरेट करने के लिए हम ग्यारह मई दो हज़ार बाईस, ग्यारह मई हर साल हम नेशनल टेक्नोलॉजी डे ऑब्जर्व करते हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है, ऑपरेशन शक्ति कब हुआ था? 1998 में हुआ था। चलिए नेक्स्ट, खोंजगोम, खोंगजोम डे। खोंगजोम डे ये कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? खोंगजोम डे आपका मणिपुर में सेलिब्रेट किया जाता है। रीजन बीइंग कि जो मणिपुरी वॉरियर्स ब्रिटिश में, ब्रिटिश वॉरियर्स से लड़ते हैं 1981 में, अ, 1891 में मणिपुर के वॉरियर्स जो ब्रिटिश गवर्नमेंट से लड़ते लड़ते मर गए थे, उनको ऑनर करने के लिए हम खोंगजोम डे ऑब्जर्व करते हैं। 23 अप्रैल हर साल मणिपुर के द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है। मूविंग ऑन, वर्ल्ड की largest wetland, world's largest wetland कौन सा है इनमें से? वो है साउथ अमेरिका का पंटना वेटलैंड। ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये तो एक स्टैटिक क्वेश्चन हो गया आपका।
नेक्स्ट हम बात करेंगे nineteen edition of Asian Games, जो कि पहले हांगझो चाइना में प्लान थे कि कराएंगे, फिर इसको पोस्टपोन कर दिया था कि सितंबर 2022 में कराएंगे, लेकिन अब अब सितंबर से भी इसको कैंसिल कर दिया गया है। They are to be conducted in 2023। ठीक, चलिए नेक्स्ट पे आइए। Which country recently replaced Russia from the UN Human Right Council via voting? तो चेक रिपब्लिक ने रिप्लेस कर दिया है रशिया को from the Human Right Council via voting. और एक चीज़ और, WTO World Tourism Organization से भी रशिया ने अपने आप को हटा लिया है। नेक्स्ट पे चलते हैं। रेपको सुभिक्षम, ये एक स्पेशल डिपॉजिट स्कीम है, किन के लिए? Senior citizens and super senior citizens के लिए लाया गया। सीनियर सिटीजन्स को 15 महीने के लिए seven point one percent one five percent का इंटरेस्ट मिलेगा एफडी पर, और इनको seven point two five percent का इंटरेस्ट मिलेगा ऑन एफडीज। ठीक है, और ये किन के द्वारा लाया गया अगर ये पूछा जाए आपसे, ये आपकी रेपको सुभिक्षम, तो याद रखना रेपको बैंक के द्वारा ये लाया गया है। चलिए next, in which state Rakhigarhi village is located? Rakhigarhi village कहाँ पे लोकेटेड है आपकी? तो याद रखना राखीगढ़ी विलेज आपकी कहाँ पर? हरियाणा में लोकेटेड है। हरियाणा में फॉडर, फॉडर को बढ़ावा देने के लिए, फॉडर कल्टीवेशन को बढ़ावा देने के लिए एक स्कीम लाई गई थी, बिजाई, चारा बिजाई योजना। चारा बिजाई योजना लाई गई थी कि फॉडर सेक्टर को थोड़ा बूस्ट मिले एंड लोग ज़्यादा चारा बना सकें ताकि जो पशु हैं उनका भी पेट भर सकें। नेक्स्ट, मवेली एक्सप्रेस, इसको बेस्ट मेंटेन ट्रेन बोला गया। ये किस रेलवे स्टेशन में आती है? ये साउदर्न रेलवे का पार्ट है। मवेली एक्सप्रेस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। मवेली एक्सप्रेस को as the best maintain train घोषित किया गया in the Southern Railway during the sixty third railway week celebration in May. तो sixty third railway celebration, sixty three railway week celebration के दौरान मवेली एक्सप्रेस को as the best maintain train in the Southern Railway discover describe किया गया। ठीक, फिर बताइए नेम द मिनिस्ट्री जिन्होंने एक नॉन फाइनेंशियल एमओयू साइन किया अमेजॉन के साथ, ताकि जो small help self help groups हैं वीमेन का, छोटे बिजनेसमैन हैं, वो अपने प्रोडक्ट्स बनाते हैं, उनको अमेजॉन के सहेली प्लेटफॉर्म पे सेल किया जा सके, जिससे उनको बूस्ट मिलेगा, एज वेल एज जो हमारे छोटे प्रोडक्ट्स हैं वो एक मार्केट, उनको एक बड़ी मार्केट मिलेगी, लोगों को डिस्कवर कर पाएंगे, ऐसे प्रोडक्ट्स भी हमारे अवेलेबल हैं। और जो स्मॉल हेल्प ग्रुप है, वो सेल्फ हेल्प ग्रुप है, इनको थोड़ा फाइनेंशियल भी बेनिफिट मिलेगा। तो ये किन के द्वारा, मिनिस्ट्री के द्वारा साइन किया गया एक नॉन फाइनेंशियल एमओयू। कौन सी मिनिस्ट्री है याद बता, बताइए मिनिस्ट्री का नाम, वो है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। किस ऑर्गेनाइजेशन ने अभी एक एमओयू साइन किया Indian National Centre for Ocean Information Services के साथ to provide training and support to the School of Naval Oceanology and Meteorology. याद रखना इंडियन नेवी अभी इन्होंने Indian National Centre for Ocean Informatic Information Services के साथ टाई अप किया ताकि यहाँ पे ट्रेनिंग एंड सपोर्ट प्रोवाइड किया जा सके to the School of National Oceanology and Meteorology. कौन है? इंडियन नेवी, याद रखिएगा। और एक चीज़ और, अभी इंडियन एयरफोर्स के द्वारा एक एयरक्राफ्ट में एयरक्राफ्ट के थ्रू आपका ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को टेस्ट किया गया था। उस एयरक्राफ्ट का नाम क्या है? वो है सुखोई 30 मार्क 1। नेक्स्ट, किस ऑर्गेनाइजेशन ने रिलीज किया first global report on infection prevention and control? इसमें बताया गया कि जो हमारा 70% ऑफ द इन्फेक्शंस होते हैं ना, अगर हम अपने हाथ का गुड हाइजीन, हाथों को टाइम पे धोएं, वॉश करें एंड प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करें तो 70% ऑफ द इन्फेक्शंस हम प्रिवेंट कर सकते हैं, होंगे ही नहीं। ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की गई? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको रिलीज किया गया। आईएमएफ और इन दोनों, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक का जो आपका हेडक्वार्टर होता है वो वॉशिंगटन डीसी में होता है, ठीक है। यूएनईपी की नायरोबी कीनिया में होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी रिसेंटली 800,000 यूएस डॉलर कंट्रीब्यूट किए किस लैंग्वेज को यूनाइटेड नेशन में प्रमोट करने के लिए, एक्सपेंड करने के लिए। तो Hindi लैंग्वेज को यूनाइटेड नेशन में प्रमोट एंड एक्सपेंड करने के लिए अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा आ 800,000 यूएस डॉलर का ग्रांट अप्रूव करा गया। नेक्स्ट, मॉर्गन स्टैनली ने इंडिया की GDP growth rate for fiscal year 2023, मतलब 2022 से लेकर 2023 तक इंडिया की फिस्कल ग्रोथ को 7.9% बोला गया था। लेकिन मॉर्गन स्टैनली ने अब due to various reasons, reasons क्या आपके वॉर, यूक्रेन वॉर और आपका चाइना में कोविड पॉलिसी, इनकी वजह से अब जो स्लैश कर दी गई है आपका जीडीपी ग्रोथ रेट इंडिया की, वो है 7.6% आ गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे, Who was recently appointed as the new Prime Minister of Sri Lanka after resignation of Mahinda Rajapaksa? तो महिंदा राजपक्षा के बाद जो अब नए आपके प्राइम मिनिस्टर बने हैं श्रीलंका के, वो कौन है? Ranil Wickremesinghe. Moving on, name the personality, उन पर्सनैलिटी का नाम बताओ जिनको अपॉइंट किया गया as the chief executive officer and managing director of Air India, वो है कैंपबेल विल्सन। इनको chief executive officer and MD बनाया गया एयर इंडिया का। नेक्स्ट बात करेंगे इंडियन एयरफोर्स के द्वारा अभी ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को टेस्ट किया गया किस एयरक्राफ्ट से? मैंने अभी यही बताया था कौन सा एयरक्राफ्ट है वो, वो है सुखोई 30 मार्क 1 एयरक्राफ्ट, जिससे इस ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को टेस्ट किया गया। ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की बात करें तो 350 किलोमीटर की इसकी अराउंड रेंज रहती है, ठीक है, और 2.8 मैक इसकी स्पीड रहती है। 1 Mach is equal to the speed of sound. Next पे आते हैं, Deendayal Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission, ये किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया था, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। Next, in which state Pangolakha wildlife sanctuary is located? ये कहां पर लोकेटेड है? सिक्किम में। सिक्किम में ही याद रखिएगा तीस्ता रिवर भी है।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आइए। नेम द इंडिया का पहला made in India electric bus वो कौन सी है जो कि E K A electric vehicle manufacturer company के द्वारा लॉन्च की गई थी? वो है ई के ए ई नाइन। ये इलेक्ट्रिक बस का नाम है जो कि first made in India electric bus है। किसके द्वारा बनाई गई? E K A electric vehicle manufacturer company के द्वारा इसको बनाया गया और डिलीवर करा गया था। नेक्स्ट, इंटरसोलर यूरोप 2022 किस सिटी में हुआ था? ये इंटरसोलर यूरोप 2022 अभी रिसेंटली इस पर हमारे भगवंत खूबा जी जो कि minister of state of ministry of new and renewable energy है, इनके द्वारा एड्रेस किया गया इंटरसोलर यूरोप 2022 को on India solar energy market. इन्होंने इस टॉपिक पे एड्रेस किया इस इंटरसोलर यूरोप 2022 को। और एक ही चीज पूछा जाएगा कि यह कहाँ पे हुआ आपका, तो ये म्यूनिक, म्यूनिक जर्मनी में ये इंटरसोलर यूरोप 2022 कंडक्ट कराया गया था। ठीक है, किसके द्वारा? इंडो जर्मन एनर्जी फोरम के द्वारा इसको कंडक्ट कराया गया था, आईजीईएफ के द्वारा। एंड इंटरसोलर यूरोप 2022 ये वर्ल्ड का लीडिंग एग्जीबिशन है फॉर सोलर इंडस्ट्री, जो कि 11 मई से लेके 13 मई के बीच में हुआ 2022 में। मूविंग ऑन, फिर स्काई ब्रिज 721 ये लॉन्गेस्ट सस्पेंशन फुट ब्रिज है, ये कहाँ पे अभी लॉन्च किया गया, कहाँ पे ओपन हुआ है? तो चेक रिपब्लिक में ये आपका स्काई ब्रिज 721 इसको खोला गया। ये 2365 फीट लॉन्ग है, 1.2 मीटर वाइड रहेगा ये आपका, और इसको लागत लगी बनाने में कुछ अराउंड 8.4 मिलियन यूएस डॉलर्स की। नेक्स्ट, किस मिनिस्ट्री ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया national data and analytics platform to improve the access and use of public Indian government data? तो किनके द्वारा? नीति आयोग के द्वारा ये नेशनल डाटा एनालिटिक्स प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया ताकि improve access and use of published Indian government data, उसको, उसको एक्सेस मिल सके इजीली एंड उसको यूज किया जा सके। किनके द्वारा मिला ये? नीति आयोग के द्वारा। चलिए नेक्स्ट बताइए। नेक्स्ट है वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे की थीम बताइए, जो कि 14 मई 2022 को ऑब्जर्व किया जाता है। इसी के साथ साथ एक चीज और याद रखना, ये 14 मई 2022 को एज वेल एज इसी को 8 अक्टूबर को भी ये डे ऑब्जर्व किया जाता है, वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे। ठीक है, इसकी थीम पूछी जा रही है, थीम क्या रहेगी आपकी? थीम है impact of light pollution on migratory birds. ये आपकी थीम रहेगी, काफी इंपॉर्टेंट, मार्क करके जरूर चलिएगा। ठीक है, क्या थीम रहेगी आपकी? Impact of light pollution and migrate on migratory birds. ये 14 मई को एज वेल एज आपका दो ओकेजन पे ऑब्जर्व किया जाता है, 14 मई एज वेल एज 8 अक्टूबर को ये ऑब्जर्व किया जाएगा। मूविंग ऑन, नेक्स्ट है first international day of plant health. First international day of plant health पहली बार ऑब्जर्व किया जाएगा ये international day for plant health. कब ऑब्जर्व किया जाएगा? 12 मई को ये डे ऑब्जर्व किया जाएगा to create global awareness on the importance of plant health. हमें प्लांट हेल्थ की इंपॉर्टेंस दिखाने के लिए ये डे ऑब्जर्व किया जाएगा। कब? 12 मई को पहली बार।
फिर क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि कौन होस्ट करेगा FIFA under 17 women's world cup को। FIFA under 17 women's world cup को अक्टूबर में कौन होस्ट करेगा 2022 में? वो होस्ट करेगा हमारा इंडिया। ठीक है, इसी के साथ साथ जरा बताओ साइक्लोन असानी कहाँ पे आया था, कहाँ पे इफेक्ट पड़ा? आंध्र प्रदेश, ओडिशा, वेस्ट बंगाल में इफेक्ट पड़ा। ठीक है, फिर एक अभी ड्रग फ्री जोन बनाया गया है मणिपुर में, क्या बता सकते हैं किस जगह को? पोमाई नागा एरिया को अभी ड्रग फ्री जोन बनाया गया है मणिपुर में। फिर एक स्कीम आ जाती है लाडली लक्ष्मी स्कीम 2.0, किसके द्वारा लॉन्च की गई थी? मध्य प्रदेश के द्वारा इस स्कीम को लॉन्च किया गया। ठीक है, फिर एक अयोध्या में, अभी अयोध्या में एक प्रोमिनेंट क्रॉसिंग बनाई गई, किसकी ऑनर में? लता मंगेशकर जी के ऑनर में। और पहला लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड से किनको सम्मानित किया गया? Prime minister of India Narendra Modi ji को। फिर नेक्स्ट जरा बताओ हरियाणा का, हमने देखा फॉडर कल्टीवेशन को बढ़ाने के लिए जो लॉन्च किया गया वो है चारा बिजाई योजना। इंडिया का पहला centre of excellence on khadi कहाँ पे सेटअप किया गया? न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली की बात करें तो my electric vehicle, my EV, e autos को प्रमोट करने के लिए। हॉबी हब्स, हॉबी हब्स क्या था? ये सरकारी स्कूल में इंप्लीमेंट किया गया था, ये भी आपका न्यू दिल्ली के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली के द्वारा लॉन्च किया गया था। फिर इसी के साथ साथ म्यूजियम्स की बात करें फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स के लिए, वो भी आपका कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में ही है। ठीक है, फिर एक और चीज़ याद रखिए, पहली स्टेट वो कौन सी बनी जिन्होंने ओल्ड पेंशन स्कीम को रिस्टोर कर दिया, वो है छत्तीसगढ़। ठीक है, छत्तीसगढ़ ने ओल्ड पेंशन स्कीम को वापस लिया है ये। फिर ज़रा बताइए president of Costa Rica, president of Costa Rica कौन बने? वो है रॉड्रिगेज शेव्स। अगर मैं बात करूं प्रेसिडेंट की, प्रेसिडेंट ऑफ साउथ कोरिया कौन है? युन सुक योल। युन सक योल आपके नए प्रेसिडेंट बने साउथ कोरिया के। फिर अगर वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट ग्लास बॉटम ब्रिज की बात करें, कौन सा था? व्हाइट ड्रैगन था। कहाँ पे है ये? वियतनाम में। इन्होंने किसको रिप्लेस किया? चाइना को रिप्लेस कर दिया from the world's longest glass bottom bridge से। फिर बताओ पहली फीमेल प्रेसिडेंट ऑफ हंगरी कौन है वो? वो है कैटलिन नोवैक। ठीक है, फिर इसी के साथ साथ बताओ वो कौन सी कंट्री है is the highest recipient of foreign remittances, वो है आपकी इंडिया। और ये डाटा किसके द्वारा रिलीज किया गया? वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये डाटा रिलीज किया गया था। फिर वो इंडिया की कौन सी कंपनी है पहली कंपनी जिन्होंने 100 बिलियन का 100 बिलियन यूएस डॉलर का एनुअल रेवेन्यू क्रॉस किया, वो है आपकी रिलायंस।
ठीक, इसी के साथ साथ ज़रा बताओ इंडिया का लार्जेस्ट आईपीओ कौन सा था? वो था एलआईसी का IPO with a valuation at 21,000 crore rupees. फिर इसी के साथ साथ याद रखना एचडीएफसी ने एक एक्सप्रेस कार लोन्स लॉन्च किया। एक्सप्रेस कार लोन्स किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ये एचडीएफसी के द्वारा लॉन्च किया गया कि 30 मिनट के अंदर हम आपको नया कार लोन प्रोवाइड करके देंगे। फिर एक है इंस्पी हर। इंस्पी हर ये मदर्स के लिए लॉन्च किया गया था, फाइनेंशियल लिटरेसी कैंपेन है भारती एक्सा के द्वारा। भारती एक्सा के द्वारा ये इंस्पी हर एक मदर्स के लिए लॉन्च किया गया लिटरेसी कैंपेन्स के वीमेन्स को पैसे की अवेयरनेस क्रिएट किया जाए कि literacy camp, financial literacy campaign basically. तो ये इंस्पी हर भारती एक्सा के द्वारा लॉन्च किया गया। ठीक है, फिर इसी के साथ साथ हमने देखा मॉर्गन स्टैनली ने जो इंडिया की ग्रोथ रेट प्रोजेक्ट की वो पहले 7.9 थी, अब उसको स्लैश करके 7.6% कर दिया गया। इसी के साथ साथ टीवीएस मोटर कंपनी के जो मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं वो कौन है? Sudarshan Venu ji. City Union Bank के जो वाइस, सिटी यूनियन बैंक के पार्ट टाइम चेयरमैन बने हैं वो हैं एम नारायण जी। फिर इसी के साथ साथ ज़रा बताओ एयर इंडिया के एमडी एंड सीईओ कौन बने? कैंप विल्सन, हम देख ही चुके हैं। Next chief election commissioner, chief election commissioner कौन बने? वो है राजीव कुमार जी। फिर दीपिका पादुकोण की बात करें तो ये पहली इंडियन ब्रांड एम्बेसडर बनी है लुई विटॉन ब्रांड की। इसी के साथ साथ Sanjeev Bajaj has been appointed, Sanjeev Bajaj has been appointed as the president of Confederation of Indian Industry 2022-2023 के लिए। इसी के साथ सीबीएसई की अगर मैं पूछूं चेयरपर्सन कौन बनी, वो है निधि छिब्बर जी। निधि छिब्बर को अपॉइंट किया गया as the chairperson of CBSE. Alright, इसी के साथ साथ अगर आपसे पूछा जाए, अगर पूछा जाए Semicon India, Semicon India, India को सेमीकंडक्टर का मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने के लिए लॉन्च किया गया था। सेमिकॉन इंडिया कहाँ पे हुआ था? बेंगलोर में हुआ था और पीएम मोदी जी के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया था। फिर बताओ किनके द्वारा नेशन का पहला इथेनॉल प्लांट को इनॉग्रेट किया गया? पूर्णिया में। पूर्णिया में कहाँ है? पूर्णिया कहाँ है? बिहार में। तो किनके द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया? बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया। फिर mega health festival, mega health festival कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया? पौंडीचेरी में, पुडुचेरी में। पुडुचेरी का ही अगर आपको याद हो, आईसी पौंडी पहला बीच फेस्टिवल था। इसी के साथ साथ जरा बताओ नीरज चोपड़ा के होम टाउन में एक स्टेडियम खोलने की बात की गई हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा, ये भी याद रखना, ठीक है। फिर door step delivery of 100 government schemes की, जो 100 पब्लिक सर्विसेज जो गवर्नमेंट अप्रूव करती है, जो प्रोवाइड करती है, उसकी डोर स्टेप डिलीवरी के लिए छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा एक स्कीम लॉन्च की गई, मुख्यमंत्री मिटान योजना, ठीक है। तो जो 100 services public services Chhattisgarh government provide कर रही है, उनको डोर स्टेप डिलीवरी, मतलब घर आके वो डिलीवरी हो जाएगी उस चीज़ की, वो किसके द्वारा? मुख्यमंत्री मिटान योजना वो लॉन्च की गई छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। फिर याद रखना मियाँ का बड़ा, this was the railway station जिसका नाम चेंज करके क्या रख दिया गया, महेश नगर हॉल्ट, और ये कहां पर है? ये आपका राजस्थान में है, ठीक है। फिर याद रखो जीवहाला, जीवहाला क्या है? प्रिजनर्स के लिए पर्सनल लोन्स प्रोवाइड करने की बात की गई महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा, इसको आपका जीवहाला कहा गया है, ठीक है। जीवहाला ये स्कीम है to provide personal loans to prisoners. फिर ऑपरेशन सतर्क की बात करें, ऑपरेशन सतर्क किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा 5 से लेकर 30 अप्रैल के बीच में इसको लॉन्च किया गया था ऑपरेशन सतर्क को। पहला ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी ओडिशा में खोली गई है। ओडिशा में ट्राइबल लोगों की हेल्थ को ध्यान में रखते हुए उनके डाटा, जो हेल्थ का डाटा उसका रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए ये पहली ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी लॉन्च की गई कहां पर? ओडिशा में। फिर एक चीज याद रखना, हरियाणा में ही vehicle movement tracking system launch किया गया। ये व्हीकल मूवमेंट ट्रैकिंग सिस्टम क्या करता है, जो भी आपके ट्रक, सैंड या फिर माइनिंग से रिलेटेड जो भी आपका सेडिमेंट्स या कुछ भी आपका मिनरल्स एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं तो उनको ट्रैक करने में ये मदद करता है। Vehicle movement tracking system launch किया गया हरियाणा के द्वारा। फिर याद रखना स्टैचू ऑफ यूनिटी को एट वंडर्स ऑफ एससीओ में ऐड कर लिया गया है। अगर पूछा जाए वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया की क्या रैंक रही, इंडिया की रैंक रही 150 और टॉप करने वाली जिसकी फर्स्ट रैंक रही वो है नॉर्वे। फिर इसी के साथ साथ पूछा जाए इंडिया का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब कहां पर है, हैदराबाद में सेटअप किया गया, ठीक है। इसी के साथ साथ राजस्थान वो पहली स्टेट बनी to cross 10 gigawatt of renewable solar energy. फिर अगर हम देखें वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में हम देख ही चुके हैं इंडिया की रैंक रहेगी 150 और नॉर्वे ने किया टॉप। अगर मैं बात करूं अब terms of crypto gains, chain analysis के द्वारा एक डाटा रिलीज किया गया जिसमें बताया गया 2021 में in terms of crypto gains किस कंट्री ने क्रिप्टो गेन्स ज़्यादा दिए, मतलब किस कंट्री ने प्रॉफिट ज़्यादा हुआ कंट्री में। अगर इंडिया की बात करें तो 2021 में इंडिया की रैंक रहेगी 21 और टॉप पे रहेगा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। सबसे ज़्यादा क्रिप्टो गेन्स देखने को मिले हमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे यूनाइटेड नेशंस के फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एक डाटा रिलीज किया गया कि पिछले 30 साल में हमने अर्थ का 10% फॉरेस्ट कवर को खो दिया है। मूविंग ऑन, जरा बताइए अगर मैं आपसे पूछ रहा हूं अभी विटले गोल्ड अवार्ड से किनको सम्मानित किया गया? Snow leopard expert Charudatta Mishra को सम्मानित किया गया। फिर अभी बीआरओ को, बीआरओ को अटल टनल के लिए Indian Building Congress best infrastructure award से सम्मानित किया गया। फिर इसी के साथ साथ याद रखना इंडिया कंट्री ऑफ ऑनर बन के जाएगा Cannes Marché du Film in France में। जो ये कैंस के, अ, मार्च दू फिल्म अवार्ड होंगे, यहाँ पे कंट्री ऑफ ऑनर होगा इंडिया। फिर इसी के साथ साथ याद रखना world food prize, world food prize 2022 से किनको सम्मानित किया गया? नासा की क्लाइमेट साइंटिस्ट सिंथिया रोजनविग को सम्मानित किया गया। रीजन बीइंग इनका जो काम था वो ये था कि क्लाइमेट चेंज की वजह से जो फूड पे इनसिक्योरिटी आ रही है, फूड पैटर्न्स में चेंज आ रहा है, उस पे इनकी ये रिसर्च थी। ठीक, चलिए नेक्स्ट पे आइए। इंडिया का पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर कौन सा है जो कि हाइड्रोजन फ्यूल्ड इलेक्ट्रिक वेसल पे वर्क करता है? आई रिपीट, नहीं नहीं नहीं, ये दो क्वेश्चन अलग अलग मिस कर दिया मैंने। पहला क्वेश्चन है इंडिया का पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर जो कि इंडियन आर्मी को हैंडओवर किया जाएगा वो है INS Vikrant. I repeat, INS Vikrant वो इंडिजीनियस पहला एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कि हैंडओवर किया जाएगा इंडियन नेवी को। फिर दूसरा क्वेश्चन आ जाता है कि इंडिया का पहला indigenous hydrogen fuelled electric vessel कौन सा है, कौन बना रहा है इसको? पहला इंडिया का पहला हाइड्रोजन फ्यूल्ड इलेक्ट्रिक वेसल कौन बना रहा है? कोचिन शिपयार्ड्स लिमिटेड बना रहा है। और आईएनएस विक्रांत इंडिया का पहला इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर है। ठीक है, चलिए कोड और याद रखना वो है विकास 10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास 10 का कोड यूज कर सकते हैं, आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहां पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of AffairsCloud dot com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।